आपके जीवन में समस्याएं होना भारी लग सकता है और हो सकता है कि आखिरी चीज जो आप करना चाहते हैं, वहाँ समभब प्रतीत होता है। हाला कि समस्याओं से निपटना और मुकाबला करना एक अच्छी तरह से अध्यायन किया जाने वाला क्षेत्र हैं और कई संग्यानात्मक, भावनात्मक और व्यवहारिक कदम हैं जो आपकी समस्याओं का प्रभावी धंग से सामना करने के लिए उठाए जा सकते हैं। समस्या को स्वीकार करें। जिस समस्या के कारण आपको परेशानी हो रही है उससे दूर रहना आपके लिए आकरशक हो सकता है। हाला कि समस्या से बचने से इसे हल करने में मदद नहीं मिलती है। इसके बजाए स्वीकार करें कि समस्या मौजूद है और इसके बारे में खुद से कुछ सवाल पुछें. इस समस्या के क्या परिनाम होते हैं? इसमें कौन शामिल है? समस्या को स्वीकार करें. समस्या की उत्पत्ती के बारे में सोचे आपने पहली बार इस समस्या को कब नोटिस किया कभी कभी हो सकता है कि आप किसी चीज पर तब तक ध्यानना दे जब तक कि वह लंबे समय से चल रही हो यह विशेश रूप से सच हो सकता है यदि आपकी समस्या में अन्यलोग शामिल है चीजों को परिप्रेक्षे में रखे सबसे आदिक संभावना है आपकी समस्या दुनिया का अंत नहीं है आप इसके बावजूद भी जारी रख सकते है हर समस्या का या तो एक समाधान होता है या इसे एक अलग तरीके से देखा जा सकता है जो यह दर्शाता है कि यह वास्तव में ऐसी कोई समस्या नहीं है आपकी समस्या को एक नकारात्मक चीज या ऐसी चीज के रूप में सोचा जा सकता है जिसमें आपको मौके पर पहुँचने का अफसर मिलता है समस्याओं से निपटने और उन्हें हल करने से आप अधिक सक्षम हो सकते हैं